हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हो बेटा आप सब लोग? आई होप सब अच्छे हैं, सब ठीक हैं। इस वीडियो में हम लोग वो सब्जेक्ट करने वाले हैं जिसको पढ़ के आप लोगों को नींद आ जाती है और बच्चों का मुखड़ा जो होता है वो देखने लायक होता है। मैम नहीं, बस अब मत पढ़ाओ आप, हमें नींद आ रही है, हमें सोना है, है ना। तो हिस्ट्री है और इंटरेस्ट के साथ अगर पढ़ोगे तो नींद नहीं आएगी, ठीक है ना। लेकिन अभी एग्जाम टाइम है तो आप लोगों को सीरियस होकर पढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है बच्चे। तो कौन-कौन से क्वेश्चंस इसके अंदर देखने के लिए <coughs> मिलेंगे, इसकी आप पीडीएफ रख लीजिएगा। मैं आपको पीडीएफ टेलीग्राम पर भेज दूंगी, आप वहाँ से पीडीएफ को ले सकते हैं, डाउनलोड करके रख सकते हैं। और बाकी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट कौन-कौन से किस चैप्टर, इस चैप्टर से बन सकते हैं, दो चैप्टर हम इसके अंदर करने वाले हैं, ठीक है। तो विश्व के प्रमुख दर्शन और एक मध्यकालीन वाला। तो देखिए कौन-कौन से जो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो बनेंगे तो ये वो आप लोग देख सकते हैं। चार पुरुषार्थों में मुख्य पुरुषार्थ कौन सा है? धर्म। शास्त्रों में धर्म के कितने लक्षण हैं? दस। गायत्री मंत्र किस वेद से लिए गए हैं? ऋग्वेद से। ये क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये वेद वाले क्वेश्चन जो है वो आते ही हैं। गणित, विज्ञान, आयुर्वेद, कृषि ज्ञान, ये सब कुछ किसमें है? अर्थवेद में, ठीक है, अथर्ववेद। और ये जो है गणित वगैरह जो है वो अथर्ववेद में ही आता है, ठीक है। म्यूजिक वगैरह जो है वो सोमवेद में आता है और सामवेद में। गुरु के पास बैठकर ज्ञान प्राप्त करना क्या कहलाता है? उपनिषद। महावीर स्वामी किस दर्शन से संबंधित हैं? जैन से। महावीर स्वामी को निर्वाण की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बिहार में। महात्मा बुद्ध किस दर्शन के संस्थापक थे? बौद्ध के। महात्मा बुद्ध के पिता का नाम क्या था? शुद्धोधन। और महात्मा बुद्ध किस नदी के तट पर कठोर तप किया था? निरंजना। महात्मा बुद्ध की मृत्यु कितने वर्ष में हुई थी? अस्सी, अस्सी वर्ष में। बौद्ध धर्म किन किन देशों में फैला हुआ है? सभी में। पारसी दर्शन का जन्म कहाँ हुआ था? फारस, ईरान में, ठीक है। और पारसी दर्शन के संस्थापक जरथुस्त्र। और यहूदी दर्शन का आरंभ किससे माना जाता है? पैगंबर हजरत इब्राहिम से। तो ये क्वेश्चन जो आपके ऑब्जेक्टिव हैं और ये भी आपके वन वर्ड आंसर्स ही हैं, बस आप ये वन लाइनर हैं तो इनको आपको पढ़ना है, ठीक है बच्चे। वैदिक दर्शन में वर्णित चार पुरुषार्थ कौन से हैं? धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। तो इस टाइप के सारे क्वेश्चन आपको पढ़ लेने हैं। ऋग्वेद में कितने मंडल व मंत्र हैं? दस मंडल हैं और दस हज़ार पाँच सौ बावन मंत्र हैं, ठीक है। और यजुर्वेद में कितने अध्याय व मंत्र हैं? चालीस अध्याय हैं और उन्नीस सौ पचहत्तर मंत्र हैं आपके। अथर्ववेद किसका संकलन है? सबसे प्राचीन व बड़ा वेद ऋग्वेद है। तो ये क्वेश्चन अच्छे हैं और इंपॉर्टेंट हैं, तो इनको आपको पढ़ना ही है। बुक्स में नहीं मिलेंगे ये क्वेश्चन, तो आप यहाँ से इनको पढ़ सकते हैं, पीडीएफ आप टेलीग्राम से ले सकते हैं, ठीक है। कन्फ्यूशियस कौन थे और सभी दर्शनों का अंतिम लक्ष्य क्या है? आध्यात्मिक व श्रेष्ठ बनना। फिर ये फिलअप्स आ जाते हैं, फिलअप्स भी आपको लोगों से पूछे जाएंगे और ये इन्हीं में से आएंगे, ठीक है। फिर वेरी शॉर्ट आंसर आ जाते हैं। महावीर स्वामी व महात्मा बुद्ध में क्या समानताएं थी? अच्छा क्वेश्चन, इसको पढ़िएगा। और महात्मा बुद्ध के अनुयायी किन दो भागों में विभाजित थे? भिक्षु और उपासक। ये भी अच्छा क्वेश्चन है। पारसी लोग शव का अंतिम संस्कार कैसे करते थे? ऊंची मीनार पर खुला रख देते थे, जिसे दखमा या वाटर ऑफ साइलेंस कहते थे। जब गिद्ध शव खा लेते थे तब अस्थियों को दफना दिया जाता था। देख रहे हो आप लोग कितना खतरनाक था। और इस तरीके से वैसे ख़राब चीज़ है, लेकिन फिर भी चलो ठीक है, इनका रिचुअल था। नैतिकता जो है वो किसे कहते हैं और वैदिक दर्शन में मनुष्य जीवन को उन्नत बनाने वाले चार पुरुषार्थों के नाम लिखिए। ये क्वेश्चन देखिए, इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं। जैन दर्शन के पाँच महाव्रतों के नाम लिखिए। ये क्वेश्चन आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं बेटा, ठीक है ना। और शॉर्ट आंसर्स के बाद आगे अगर हम देखें तो दर्शन क्या है, वेद क्या है, इनके बारे में आप थोड़ा थोड़ा पढ़ लीजिए और बना बना के लिख दीजिएगा। ऐसा कुछ नहीं कि आपको एज इट इज़ ही चेपना है अपने पेपरों में, आप बना बना के भी लिखें, उसके बारे में आपको थोड़ी बहुत नॉलेज हो तो आप बना बना के इसको लिख सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। वेद क्या होते हैं, वेद के बारे में एक दो लाइनें पढ़ने के बाद वेदों के नाम याद कर लीजिए और उसके अंदर से कौन कौन सी चीज़ें कब कब क्या क्या इस वेद के बारे में आपने पढ़ रखा है वो लिख दीजिए, दैट्स इट, ख़त्म बात, ठीक है। उसके बाद में जैन धर्म जो था, जैन धर्म है दिगंबर एवं श्वेतांबर शब्दों से क्या अभिप्राय है, उनका मतलब क्या था, ये पढ़ लीजिएगा। ये वन वर्ड में भी आ सकते हैं आपके, ठीक है ना। जैन धर्म की उत्पत्ति कैसे हुई और long answer type question, Mahatma Buddha के जीवन तथा उनके जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाओं पर प्रकाश डालिए। ये देखिए ये लॉन्ग क्वेश्चन है और इसको आप इसके सिर्फ पॉइंट्सों को ध्यान रख लीजिए कि हाँ ये पॉइंट हमें इस तरीके से करना ही है, तो आप आराम से इसको कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद में गौतम बुद्ध के चार आर्य सत्यों का वर्णन करते हुए उनके द्वारा बताएगा अष्ट मार्ग का वर्णन करो। दुख, दुख का कारण, दुख का निरोध, दुख निरोध मार्ग और अष्ट मार्ग जो हैं ये देखिए कितने सारे हैं, अगर याद होते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप लोगों को बस थोड़ा सा ये ध्यान रखना पड़ेगा कि आप लोग थोड़ा इसके अंदर से फोकस होके बस पढ़ना है बच्चे, ठीक है। हिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप बस ध्यान से आपको पढ़ने की ज़रूरत है। अगर आप ध्यान से पढ़ते हैं ना तो आपके अगर दिमाग में वो चीज़ बैठ गई है तो आप उसको बना बना के लिखिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। फिर मानचित्र आ जाते हैं, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे, तो आप ये आराम से पेपरों के टाइम पर पढ़ लीजिएगा। अगला जो चैप्टर है मध्यकालीन समाज जो है यूरोप और भारत, उसके ये देखिए ये क्वेश्चन जो हैं थोड़े से ब्लर आ गया है ये पेज, लेकिन समझ आ जाएगा आपको, तो आराम से आप इसको कर लीजिएगा, ठीक है। ये देखिए ओके, ये हैं। फिर उसके बाद ये वन वर्ड आ जाते हैं। यूरोप में मध्यकाल को क्या कहा गया है, यूरोप में मध्यकाल को अधियुग कहा गया है। और पादरियों का मुख्य कार्य क्या था, ईश्वर की सेवा करना, चर्च की व्यवस्था की देखभाल करना। ये क्वेश्चंस आपके छोटे आ जाते हैं, वन लाइनर, ठीक है। उसके बाद में रिक्त स्थान है यहाँ पर, ये फिलअप्स हैं और फिलअप्स बच्चे सारे पढ़ लेना, ठीक है। पेपरों के टाइम पर इनको रट लेना अच्छे से। वेरी शॉर्ट आंसर्स जो हैं, पादरी से क्या अभिप्राय है, बिशप किसे कहा जाता है, मैनर से आप क्या समझते हैं, ये आपके क्वेश्चंस हो गए सारे। इसमें देखिए बपतिस्मा क्या है, खुद काशत कौन थे, पाही काशत कौन थे, ये लैंग्वेज उनकी है तो आप लोगों को ज़्यादा नहीं समझ आएगी, तो इसलिए इसको अच्छे से बस इनके मीनिंग्स को ध्यान रखिएगा कि इसके बारे में ये बोला गया है। भक्ति आंदोलन का उदय क्यों हुआ, मवासत से क्या अभिप्राय है, नाइट से क्या अभिप्राय है, ठीक है। यूरोप में कृषकों की दशा कैसी थी। ये जो हिस्ट्री होती है ना बेटा, वो स्टोरी की टाइप होती है। अगर आप स्टोरी की तरह पढ़ सकते हो और उसको लिख सकते हो तो बेस्ट है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। हाँ ये है कि नंबर्स वगैरह, ईयर वगैरह, सन वगैरह याद नहीं होते हैं तो कोई बात नहीं, उसको मत याद करो, लेकिन उसके बारे में ए बी सी डी कुछ पढ़ लो कि हाँ इसके अंदर ये चीज़ है, ठीक है।
मध्यकालीन भारत में धर्मांतरण पर चर्चा करें कि धर्मांतरण होता था जो उसके ऊपर क्या था, तो आपको धर्मांतरण के बारे में कुछ भी पता है आप वो लिख दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ ये नहीं होता है कि आपको पूरा पूरा एज इट इज़ वही चेपना है जो इसके अंदर लिखा है, नहीं, आप बना बना के लिख सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। फिर लॉन्ग आंसर्स आ जाते हैं। मध्यकालीन भारत में भक्ति आंदोलन के प्रचार प्रसार के कारण क्या थे, ये देखिए ये सारे पॉइंट्स आ गए, ठीक है। लॉन्ग में है ये, छः नंबर का क्वेश्चन आएगा इसमें से। मध्यकालीन में भारत और यूरोप में किसानों की दशा में क्या अंतर था, दो ही क्वेश्चन है। और ये देखिए ये जैसे क्वेश्चन आपको देख रहे हैं ना कि इतना बड़ा क्वेश्चन है ये, है ये तो हमसे नहीं होगा। आप इसको पढ़िए और उसके अंदर क्या लिखा है उसके बाद उसको स्टोरी फॉर्म में अपने आप अपनी वर्डिंग में लिखिए। अब अपनी वर्डिंग में आप लोगों को लिखना आना चाहिए। आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं तो ऐसा नहीं है कि आपको बना बना के लिखना नहीं आता है, क्योंकि ये इतने सारे क्वेश्चन अगर आप याद करने बैठेंगे तो वो इम्पॉसिबल है, वो हम भी नहीं कर सकते, रट्टा नहीं मार सकते। तो आपको उनके बारे में बस पता करना है कि इस क्वेश्चन के अंदर इस वर्ड का मतलब ये बताया गया था, ये पॉइंट्स बताए गए थे, ताकि आपके पास ये क्वेश्चन आ जाए तो आप कुछ ना कुछ वो पॉइंट्स में घुसा घुसा के लिख सकें, ठीक है। तो डरना और घबराने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बना बना के लिखने का टैलेंट आपके अंदर होना चाहिए। एसएसटी बहुत ही ईजी सब्जेक्ट होता है, ठीक है। अभी हम धीरे धीरे जो है आगे भी चलेंगे, सिविक्स के ऊपर जाएंगे, राजनीतिक शास्त्र होगा और उसके बाद अगला जो है तो इस तरीके से होगा। तो आप तब तक इसके ऊपर ध्यान से ध्यान दीजिए और इसकी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम है वहाँ पर आ जाइए, वहाँ पर मैं आप लोगों को इसको दे दूँगी, ठीक है। और नई वीडियो में और नई चैप्टर के साथ जल्दी मिलेंगे। Thank you so much for watching, bye bye.